जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हम लोग jpmd पर daily current affairs देते हैं और इसका प्ले लिस्ट भी हम लोग तैयार कर चुके हैं। यही सब वीडियो है, तो आप लोग इसे देखिएगा, लाइक सब्सक्राइब करते रहिए। धन्यवाद। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। बुद्ध जयंती की शुभकामनाओं के साथ एक बार फिर से आपका स्वागत है jpmd में। आपके बहुत से लाइक और कमेंट्स देखने को मिले। उम्मीद है आपको हमारा पिछला वीडियो पसंद आया है। इसी भरोसे के साथ आइए हम लोग इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप भी चाहते हैं कि दुनिया भर की तमाम मशहूर खबरें सबसे पहले आपको देखने आपके पास पहुंचे तो इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। बुद्ध की शिक्षाएं आज भी लोगों का मार्गदर्शन कर रही हैं। बुद्ध पूर्णिमा पर राष्ट्रपति मुर्मू। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बुद्ध पूर्णिमा के अवसर पर शुभकामनाएं दी हैं। राष्ट्रपति ने कहा है, भगवान बुद्ध ने आत्मज्ञान, सहिष्णुता व सदाचार के मार्ग पर चलने का संदेश दिया है और उनकी शिक्षाएं आज भी लोगों का मार्गदर्शन कर रही हैं। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा, बुद्ध के आदर्श हमारे हमें प्रकाश व शक्ति प्रदान करते हैं। प्रसार भारती ने ऑल इंडिया रेडियो की जगह आकाशवाणी नाम प्रयोग करने का किया फैसला। सार्वजनिक प्रसारक प्रसार भारती ने अपनी रेडियो सेवा के संदर्भ में ऑल इंडिया रेडियो की जगह आकाशवाणी नाम इस्तेमाल करने का फैसला किया है। प्रसार भारती के मुख्य कार्यकारी अधिकारी गौरव द्विवेदी ने कहा, यह सरकार का बहुत पुराना फैसला है जो पहले लागू नहीं किया गया था, अब हम इसे लागू कर रहे हैं। हिंसाग्रस्त सूडान से ऑपरेशन कावेरी के तहत अब तक तीन हजार आठ सौ बासठ भारतीयों को निकाला गया। सरकार। भारतीय विदेश मंत्री एस जयशंकर ने ट्वीट किया है, सूडान से सैंतालीस भारतीयों को लेकर भारतीय वायुसेना का सी एक सौ तीस जे विमान दिल्ली पहुंचा। ऑपरेशन कावेरी के तहत हिंसाग्रस्त सूडान से तीन हजार आठ सौ बासठ लोगों को निकाला गया है। इससे पहले गुरुवार को सूडान से निकाले गए एक सौ बानवे भारतीयों को लेकर सी सत्रह विमान अहमदाबाद पहुंचा था। सुशांत सिंह राजपूत की film Dhoni the untold story सिनेमाघर में बारह मई को दोबारा होगी रिलीज। दिवंगत एक्टर सुशांत सिंह राजपूत की film Dhoni the untold story देश भर के सिनेमाघरों में बारह मई को हिंदी, तमिल व तेलुगु भाषाओं में दोबारा रिलीज होगी। डिज्नी स्टार के हेड विक्रम दुग्गल ने कहा, फिल्म का दोबारा रिलीज का मकसद देश भर में एम एस धोनी के प्रशंसकों को क्रिकेट के सबसे जादुई पलों को दोबारा जीने का मौका देना है। किंग चार्ल्स तृतीय के ताजपोशी समारोह में किन भारतीयों के शामिल होने की उम्मीद है?
उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ यूके के किंग चार्ल्स तृतीय के ताजपोशी समारोह में भारत का प्रतिनिधित्व करेंगे। भारत में जन्मे आर्किटेक्ट सौरभ करके और प्रिंसेज ट्रस्ट ग्लोबल अवार्ड से सम्मानित भारत में जन्मी गुलफसा को भी इससे आमंत्रित किया गया है। एक्ट्रेस सोनम कपूर को भी कोरोनेशन कॉन्सर्ट का निमंत्रण मिला है और यह मंच पर कॉमनवेल्थ वर्चुअल क्वायर को इंट्रोड्यूस करेगी। कौन था कुख्यात गैंगस्टर अनिल दुजाना, जिसे यूपी एसटीएफ ने एनकाउंटर में किया ढेर? यूपी एसटीएफ ने गुरुवार को कुख्यात गैंगस्टर अनिल दुजाना को इनकाउंटर में मार गिराया। गैंगस्टर सुंदर भाटी की हत्या कर चर्चा में आया दुजाना कॉन्ट्रैक्ट किलर था, जिस पर हत्या के 18 केस दर्ज थे। दुजाना पर एनएसए व गैंगस्टर एक्ट भी लगा था। उसका असली नाम अनिल नागर था, जिसके खिलाफ 2002 में हत्या का पहला केस दर्ज हुआ था। उत्तर प्रदेश के लखनऊ में खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स की हुई शुरुआत। लखनऊ, उत्तर प्रदेश में शुक्रवार को खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम की शुरुआत हुई। इस दौरान राज्य के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और केंद्रीय खेल मंत्री अनुराग ठाकुर ने खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स का लोगो, शुभंकर, जर्सी, मशाल और गान का शुभारंभ किया। ठाकुर ने कहा कि कभी यूपी दंगों के लिए जाना जाता था, लेकिन अब दंगलों के लिए जाना जाएगा। ई कॉमर्स कंपनी मीशो ने अपनी, अपने 250 कर्मचारियों को नौकरी से निकाला। ई कॉमर्स कंपनी मीशो ने शुक्रवार को अपने पंद्रह प्रतिशत लगभग करीब 250 कर्मचारियों को नौकरी से निकाल दिया। मीशो के सीईओ विदित आत्रे ने कहा है कि कंपनी ने अधिक संख्या में कर्मचारियों की हायरिंग का गलत निर्णय लिया, जिसके कारण अब खर्च में कटौती के लिए कर्मचारियों की छंटनी करनी पड़ रही है। प्रभावित कर्मचारियों को एक अलग पैकेज दिया जाएगा। यह एससीओ के प्रति हमारी प्रतिबद्धता दर्शाता है। बिलावल भुट्टो के भारत दौरे पर पाक पीएम। पाकिस्तान के प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ ने पाकिस्तानी विदेश मंत्री बिलावल भुट्टो के एससीओ समिट में भाग लेने के लिए गोवा पहुंचने पर कहा है, यह एससीओ चार्टर के प्रति हमारी प्रतिबद्धता प्रतिबद्धता दर्शाता है। उन्होंने कहा, हमें क्षेत्र में शांति व स्थिरता के साझा मूल्यों को आगे बढ़ाने के लिए अपनी भूमिका निभाने के प्रति प्रतिबद्ध है।
एस जयशंकर ने गोवा में रूसी विदेश मंत्री से की द्विपक्षीय वार्ता, कई मुद्दों पर हुई चर्चा। विदेश मंत्री एस जयशंकर ने गुरुवार को गोवा में द्विपक्षीय बैठक में रूसी विदेश मंत्री सर्गेई लावरोव से मुलाकात की। जयशंकर ने ट्वीट किया, भारत की एससीओ अध्यक्षता के लिए रूसी समर्थन की सराहना की और जी ट्वेंटी और ब्रिक्स से जुड़े हुए मुद्दे पर भी चर्चा की। गोवा में गुरुवार से एससीओ के विदेश मंत्रियों की बैठक शुरू है। बिहार में 9 जून को तीसरे चरण के लिए 31 नगर निकायों में होगा मतदान। बिहार राज्य निर्वाचन आयोग ने नगर निकाय चुनाव के लिए तीसरे चरण के मतदान को लेकर अधिसूचना जारी कर दी, जिसके तहत 9 जून को पटना के मनेर समेत 31 नगर निकायों में वोट डाले जाएंगे। बकौल राज्य निर्वाचन आयोग, इसके लिए 9 मई से 17 मई तक नामांकन किए जाएंगे और 11 जून को नतीजे घोषित होंगे। धरना दे रहे रेसलर का समर्थन करने जंतर मंतर पर पहुंचे हरियाणा के पूर्व सीएम भूपेंद्र हुड्डा। विराट कोहली और अनुष्का शर्मा से मिले फ्रांस के राजदूत एमैनुएल लेनेन, शेयर की तस्वीर। गौतम अदानी फिर से अदानी इंटरप्राइजेज के एग्जीक्यूटिव चेयरमैन किए गए नियुक्त। पहली बार तारे द्वारा ग्रह को निगले जाने का की प्रक्रिया हुई कैद। वैज्ञानिकों ने पहली बार किसी तारे द्वारा एक ग्रह को निगलने की प्रक्रिया कैद की है। नेचर जर्नल में प्रकाशित अध्ययन एमआईटी, हार्वर्ड और कैलटेक के वैज्ञानिक ने बताया है कि यह प्रक्रिया अकीला कॉन्स्टलेशन के पास बारह हजार प्रकाश वर्ष पहले घटी थी। वैज्ञानिकों ने बताया, पाँच अरब साल में पृथ्वी भी ऐसे ही सूर्य में समा जाएगी। गूगल के कर्मचारियों ने की छंटनी के बीच सीईओ पिचाई के अठारह करोड़ रुपये वेतन लेने की आलोचना। पाकिस्तान को गोपनीय जानकारी देने के आरोप में डीआरडीओ के वैज्ञानिक को किया गया गिरफ्तार। महाराष्ट्र आतंकवाद निरोधी दस्ते ने डीआरडीओ के लिए काम करने वाले एक वैज्ञानिक को एक पाकिस्तानी एजेंट को गोपनीय जानकारी देने के आरोप में पुणे से गिरफ्तार किया है। एटीएस के एक अधिकारी ने कहा कि वैज्ञानिक कथित तौर पर व्हाट्सएप और वीडियो कॉल के माध्यम से पाकिस्तान इंटेलिजेंस ऑपरेटिव के एक एजेंट के संपर्क में था। जातिगत जनगणना बहुसंख्यक जनता की मांग है और यह होकर रहेगी, एचसी के आदेश के बाद लालू।
बिहार में पटना हाई कोर्ट द्वारा जातिगत जनगणना पर रोक के आदेश के बाद पूर्व मुख्यमंत्री लालू प्रसाद यादव ने कहा है, जातिगत जनगणना बहुसंख्यक जनता की मांग है और यह होकर रहेगी। उन्होंने कहा, जो जातिगत जनगणना का विरोधी है वह गरीबी, बेरोजगारी व आर्थिक भेदभाव का समर्थक है। बीजेपी बहुसंख्यक पिछड़ों की गणना से डरती है, क्यों? हम अपना पक्ष रखेंगे। बिहार में जातीय जनगणना पर लगी अंतरिम रोक पर तेजस्वी यादव। पटना हाई कोर्ट द्वारा बिहार में जातीय जनगणना पर अंतरिम रोक लगाए जाने पर उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव ने कहा, कोर्ट के फैसलों को पढ़ने के बाद अब हम अपना पक्ष रखेंगे। उन्होंने कहा कि जाति आधारित जनगणना लोगों के कल्याण के लिए है, जिसके लिए सरकार प्रतिबद्ध है। बकौल तेजस्वी, इससे इस फैसले के बाद आरक्षण विरोधी बीजेपी खुशी मना रही होगी। एमसीडी अपने प्रशासन में हिंदी के प्रयोग को बढ़ावा देने के लिए एक समिति का गठन करेगी। एक अधिकारी ने गुरुवार को बताया कि दिल्ली नगर निगम ने नगर प्रशासन में हिंदी भाषा के इस्तेमाल को बढ़ावा देने के लिए समिति के गठन की प्रक्रिया शुरू कर दी है। यह समिति हिंदी के साथ साथ उर्दू व पंजाबी के इस्तेमाल को लेकर भी काम करेगी। बकौल अधिकारी, चौंतीस सदस्यों वाला, वाली हिंदी समिति के उप महापौर अध्यक्ष होंगे। किन पंद्रह देशों के सम्राट है किंग चार्ल्स तृतीय? किंग चार्ल्स तृतीय यूके के अलावा चौदह राष्ट्रमंडल देशों के सम्राट हैं। इन देशों में एंटीगा व Barbuda, Australia, Bahamas, Belize, Canada, Grenada, Jamaica, New Zealand, Papua New Guinea, Saint Kitts व Nevis, Saint Lucia, Saint Vincent and the Grenadines, Solomon Island और तुवालू शामिल हैं। 6 मई को वेस्टमिंस्टर आबे में किंग चार्ल्स तृतीय की ताजपोशी होगी। एससीओ बैठक में शामिल होने के लिए भारत पहुँचे पाकिस्तान के विदेश मंत्री बिलावल भुट्टो। आतंकवाद को किसी भी तरह से सही नहीं ठहराया जा सकता है, एससीओ की बैठक में भारत। एससीओ की बैठक में भारतीय विदेश मंत्री एस जयशंकर ने कहा है, आतंकवाद को किसी भी तरह सही नहीं ठहराया जा सकता। सीमा पार आतंकवाद सहित इसके सभी रूपों को रोका जाना चाहिए। उन्होंने कहा कि वित्त पोषण के सभी चैनलों को हर प्रकार से बंद करना चाहिए। पाकिस्तानी विदेश मंत्री बिलावल भुट्टो भी इस बैठक में शामिल हुए। जयशंकर ने एससीओ बैठक में पाक विदेश मंत्री बिलावल का नमस्ते से किया अभिवादन।
गोवा में हो रही एससीओ बैठक में विदेश मंत्री एस जयशंकर ने पाकिस्तानी विदेश मंत्री बिलावल भुट्टो का नमस्ते से अभिवादन किया, जिसका एक वीडियो सामने आया है। बिलावल लगभग 12 वर्षों में भारत आने वाले पहले पाकिस्तानी विदेश मंत्री हैं। गुरुवार को भारतीय राजनयिक जेपी सिंह ने गोवा एयरपोर्ट पर उनका स्वागत किया था। मणिपुर में गंभीर मामलों में दंगाइयों को देखते ही गोली मारने का आदेश जारी। मणिपुर में मैतेई समुदाय की अनुसूचित जनजाति दर्जे की मांग के खिलाफ जारी हिंसक प्रदर्शनों के बीच राज्य सरकार ने शांति बनाए रखने के लिए गंभीर मामलों में दंगाइयों को देखते ही गोली मारने का आदेश जारी कर दिया है। इससे पहले बुधवार को राज्य में पाँच दिन के लिए इंटरनेट सेवा बैन करने का ऐलान हुआ था। मणिपुर में हिंसा के बीच सेना ने पचहत्तर सौ नागरिकों को रेस्क्यू किया। लोगों ने कहा, हम हैं यहाँ। मणिपुर में जारी हिंसा के बीच सेना और असम राइफल के जवानों ने पचहत्तर सौ से अधिक लोगों को रेस्क्यू कर सुरक्षित स्थानों पर पहुँचा दिया है। वहीं कोहिमा व इम्फाल पीआरओ द्वारा शेयर किए गए एक वीडियो में सेना के एक अधिकारी लोगों से कह रहे कह रहे हैं, हमारी पूरी पलटन रात भर यहीं है, ऐसा नहीं कि हम चले जाएँगे। मणिपुर में हिंसा के बीच सीआरपीएफ के पूर्व प्रमुख बनाए गए राज्य सरकार के सुरक्षा सलाहकार। अधिकारियों ने बताया है कि मणिपुर सरकार ने केंद्रीय रिजर्व पुलिस बैंक, पुलिस बल के पूर्व प्रमुख कुलदीप सिंह गुरुवार को अपना सुरक्षा सलाहकार नियुक्त किया है। कुलदीप सिंह पिछले साल सितंबर में रिटायर हुए थे। गौरतलब है कि मैतेई समुदाय की अनुसूचित जनजाति दर्जे की मांग के खिलाफ मणिपुर में कई जगहों पर हिंसक प्रदर्शन हो रहे हैं। शांति व सद्भाव बनाए रखे लोग। मणिपुर में जारी हिंसक प्रदर्शनों के बीच राज्यपाल अनुसुईया। मणिपुर में जारी हिंसक प्रदर्शनों के बीच राज्य की राज्यपाल अनुसुईया उइके ने कहा है, हिंसक घटनाओं से मुझे बहुत दुख हुआ है। उन्होंने कहा, मणिपुर वासियों से अनुरोध करती हूँ कि वे अपना परंपरा के अनुरूप शांति, स्नेह, भाईचारा व सद्भाव बनाए रखें एवं किसी प्रकार की हिंसा या आगजनी में भाग न लें और अफवाहों पर ध्यान न दें। मणिपुर में हो रहे हिंसक विरोध प्रदर्शनों का कारण क्या है? मणिपुर में गैर आदिवासी मैतेई समुदाय की अनुसूचित जनजाति दर्जे की मांग और आदिवासी क्षेत्रों को संरक्षित वन क्षेत्र घोषित कर वहाँ से लोगों को निकाले जाने के खिलाफ हिंसक विरोध प्रदर्शन हो रहे हैं। मणिपुर हाई कोर्ट ने राज्य को मैतेई समुदाय की मांग पर विचार करने को कहा था। राज्य में पाँच दिन के लिए इंटरनेट सेवा बैन हुई है।
गो फर्स्ट गो फर्स्ट से पहले कौन कौन सी प्रमुख भारतीय एयरलाइंस नहीं जारी रख सकी अपना परिचालन? गो फर्स्ट ने हाल ही में दिवालिया प्रक्रिया के लिए आवेदन किया और उससे पहले भारत में N E P C airlines, Damania Airways, Jet Airways, Kingfisher Airlines, Deccan Aviation और पैरामाउंट एयरवेज अपना परिचालन बंद कर चुकी है। इसके अलावा एस के मोदी की मोदी लुफ्त ने प्रतिस्पर्धा के कारण और ईस्ट वेस्ट एयरलाइंस ने फंड की कमी से परिचालन परिचालन बंद किया था। आईपीएल 2023 से बाहर हुए केएल राहुल, डब्ल्यूटीसी फाइनल खेलने पर भी संदेह। दक्षिण अफ्रीकी पेसर शबनम ने इंटरनेशनल क्रिकेट के सभी फॉर्मेट से लिया संन्यास। अगर आप चाहते हैं कि दुनिया भर की तमाम मशहूर खबरें सबसे पहले आपके पास पहुंचे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें एवं बेल आइकन को प्रेस करें। धन्यवाद jpmd से जुड़ने के लिए।